हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Lo Samajh Lo में। मैं प्रदीप कुमार आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, ये ba 3rd year वालों के लिए Geography का ये मेरा दूसरा पार्ट वीडियो है और द्वितीय प्रश्न पत्र का दूसरा पार्ट वीडियो है। इसके पहले हमने पहला पार्ट इसका अपलोड कर दिया है, अगर आपने नहीं देखा है तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट से वो वीडियो देख सकते हैं। ये सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह है। अगर आप इन क्वेश्चनों को तैयार कर लेते हैं तो आप अपने एग्जाम में 90 प्लस नंबर ला सकते हैं। तो चलिए हम चलते हैं क्वेश्चन पर। क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि अगर आप हमारे चैनल पर नए व्यूअर्स हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपने सब्सक्राइब किया है तभी आपके पास नोटिफिकेशन आएगा, वरना नोटिफिकेशन नहीं आएगा और आप अपनी तैयारी को अच्छे से नहीं कर पाएंगे। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पहला क्वेश्चन है हमारा, आदि मानव अपने भोजन हेतु निर्भर था। बताना है आदि मानव यानी जो हमारे पहले ज़माने के मानव हुआ करते थे, आदमी हुआ करते थे, वो किस पर निर्भर थे ये बताना है आपको। चार ऑप्शन है आपके सामने, कृषि पर, बाजार पर, आखेट पर और प्राकृतिक वनस्पति पर। राइट आंसर हो जाएगा आखेट पर। आखेट आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी सी ऑप्शन जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आखेट होता क्या है, जो शिकार करते हैं। पहले के राजा महाराजा शिकार करते थे, इसी प्रकार आदि मानव भी शिकार करते थे, पशु पक्षी जीव जंतु को मार करके अपना भोजन बनाते थे। ओके, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी। चलिए हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर दूसरा हमारा, कालांतर में आखेटन के अतिरिक्त मनुष्य ने कौन सा कार्य प्रारंभ किया? कालांतर में आखेटन के अतिरिक्त मनुष्य ने कौन सा कार्य प्रारंभ किया? बताना है आपको कि आखेटन के अतिरिक्त और कौन सा कार्य करते थे पहले के मानव। चार ऑप्शन है आपके सामने, पशुपालन, कृषि, खनन, वनों की कटाई। राइट आंसर हो जाएगा पशुपालन। ए ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आखेट के अतिरिक्त, शिकार के अतिरिक्त वो पशुपालन भी करते थे, जानवर को पालते भी थे, गाय, भैंस, बकरी, मुर्गी आदि जानवर पाले जाते थे। ओके, चलिए हम देखते हैं अगला प्रश्न। प्रश्न नंबर तीन है हमारा, कृषि के आरंभ में मानव की किस मूलभूत आवश्यकता का सृजन किया? बताना है आपको। भोजन, व्यापार, स्थायी आवास, स्थानांतरणशीलता। राइट आंसर हो जाएगा स्थायी आवास। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार हमारा, प्राकृतिक व मानवीय पर्यावरण के संबंधों में परिवर्तन का सूत्रपात हुआ। बताना है आपको। तो चार ऑप्शन है आपके सामने, कृषि के आरंभ से, स्थायी आवास से, आखेट से, उपरोक्त ए एवं बी दोनों। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त ए एवं बी दोनों, यानी कृषि के आरंभ से, स्थायी आवास से। प्राकृतिक व मानवीय पर्यावरण के संबंधों में परिवर्तन का सूत्रपात हुआ था कृषि के आरंभ से, स्थायी आवास से। ओके, चलिए हम बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर।
प्रश्न नंबर पाँच हमारा, मानव ने वनों की कटाई प्रारंभ की। बताना है आपको, मानव ने वनों की कटाई प्रारंभ की बाजार हेतु, कृषि व आदिवास निर्माण हेतु, खनन हेतु, पशुपालन हेतु। राइट आंसर हो जाएगा कृषि व अधिवास निर्माण हेतु। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों अगर इस वीडियो का pdf चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है, वहां से आप pdf आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप हमारा telegram chainal ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम का चैनल डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम पर हम प्रत्येक वीडियो का डेली pdf शेयर कर देते हैं, वहां से आप आसानी से वीडियो का pdf डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, चलिए हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। प्रश्न नंबर छह हमारा कह रहा है, कृषि की किस व्यवस्था में मानव व प्राकृतिक पर्यावरण के मध्य समन्वय बना रहा? कृषि की किस व्यवस्था में मानव व प्राकृतिक पर्यावरण के मध्य समन्वय बना रहा? बताना है आपको। चार ऑप्शन है आपके सामने, आजीविका प्रधान कृषि, गहन निर्वहन कृषि, व्यापारिक कृषि और झूमिंग कृषि। चार ऑप्शन है। करेक्ट आंसर हो जाएगा आजीविका प्रधान कृषि। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, आजीविका प्रधान कृषि। कृषि की व्यवस्था में मानव व प्राकृतिक पर्यावरण के मध्य समन्वय बना रहा आजीविका प्रधान कृषि से। याद रखना ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर सात हमारा, प्राकृतिक पर्यावरण का अंग नहीं है। बताना है प्राकृतिक पर्यावरण का अंग नहीं है। वन, खेत, जंतु, नदी। चार ऑप्शन है, वन, खेत, जंतु, नदी। करेक्ट आंसर हो जाएगा खेत, आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। प्राकृतिक पर्यावरण का अंग नहीं है खेत, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा करेक्ट। प्राकृतिक पर्यावरण जो प्रकृति को सौंदर्य बनाता है, तो याद रखना खेत हमारा केवल फसल उगाने के लिए होता है। वन, जंतु, नदी ये सब प्राकृतिक पर्यावरण का अंग है, बाकी खेत नहीं है। याद रखेंगे ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर आठ कह रहा है, प्राकृतिक संसाधनों का अंधाधुंध शोषण हो रहा है। बताना है आपको, प्राकृतिक संसाधनों का अंधाधुंध शोषण हो रहा है। चार ऑप्शन है आपके सामने, वन विनाश के रूप में, खनिज दोहन के रूप में, ऊर्जा उपभोग के रूप में, या फिर उपरोक्त सभी। राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, वन विनाश के रूप में, खनिज दोहन के रूप में और ऊर्जा उपभोग के रूप में। इन तीनों की आवश्यकताओं ने प्राकृतिक संसाधनों का अंधाधुंध शोषण किया है। तो याद रखना ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
प्रश्न नंबर नौ हमारा, मानव व पर्यावरण के मध्य संबंध निरंतर रहता है। बताना है आपको, मानव व पर्यावरण के मध्य संबंध निरंतर रहता है। परिवर्तनशील, नागण्य, स्थिर, विपरीत। राइट आंसर हो जाएगा परिवर्तनशील। कैसा संबंध रहता है? परिवर्तनशील। तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मानव और पर्यावरण के मध्य जो संबंध रहता है वो कैसा रहता है? पर, परिवर्तनशील। याद रखेंगे परिवर्तनशील। चलिए हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर दस हमारा, स्पिरिट ऑफ लॉ पुस्तक के लेखक कौन है? स्पिरिट ऑफ लॉ पुस्तक के लेखक कौन है? चार ऑप्शन है आपके सामने, Kant, Humboldt, Montesquieu, Haeckel. Right answer हो जाएगा मोंटेस्क्यू आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। स्पिरिट ऑफ लॉ के लेखक कौन है? मोंटेस्क्यू। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर है। चलिए हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर ग्यारह हमारा, फिजिकल Geography के लेखक हैं। बताना है आपको फिजिकल Geography के लेखक हैं Humboldt, Kant, Ratzel, Bruns. Right answer हो जाएगा कांट आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। फिजिकल Geography के लेखक हैं कांट, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर बारह है, प्रसिद्ध भूगोलवेत्ता इमैनुअल कांट कहाँ के निवासी थे? प्रसिद्ध भूगोलवेत्ता इमैनुअल कांट कहाँ के निवासी थे? फ्रांस के, अमेरिका के, इटली के, जर्मनी के। चार ऑप्शन है आपके सामने। राइट आंसर हो जाएगा जर्मनी के। इमैनुअल कांट कहाँ के निवासी थे? जर्मनी के। तो याद रखना है इमैनुअल कांट जर्मनी के निवासी थे। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर तेरह हमारा, निश्चयवादी विचारधारा के समर्थक हम्बोल्ट कहाँ के निवासी थे? निश्चयवादी विचारधारा के समर्थक हम्बोल्ट कहाँ के निवासी थे? हॉलैंड के, इंग्लैंड के, जर्मनी के, स्पेन के। राइट आंसर क्या हो जाएगा? जर्मनी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन सी जो है राइट आंसर हो जाएगा। हम्बोल्ट कहाँ के निवासी थे? जर्मनी के। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर चौदह हमारा, विश्व प्रसिद्ध ग्रंथ कॉस्मोस के लेखक कौन है? विश्व प्रसिद्ध ग्रंथ कॉस्मोस के लेखक कौन थे? ये बताना है आपको। Carl Ritter, Humboldt, Ratzel, Varenius. Right answer हो जाएगा हम्बोल्ट। Important Question है, याद रखेंगे आप सभी। विश्व प्रसिद्ध ग्रंथ कॉस्मोस के लेखक कौन थे? हम्बोल्ट। बी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
क्वेश्चन नंबर पंद्रह हमारा, अपने प्रसिद्ध ग्रंथ अर्डकुंडे में मानव व प्राकृतिक संबंधों की व्याख्या की है। अपने प्रसिद्ध ग्रंथ अर्डकुंडे में मानव व घनिष्ठ संबंधों की व्याख्या की है। किसने की है ये बताना है आपको। Carl Sauer, David, Carl Ritter, Dimangia. Right answer हो जाएगा कार्ल रिटर, यानी सी ऑप्शन जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, ऑप्शन नंबर सी जो है राइट आंसर हो जाएगा। चलिए हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर सोलह है, प्राकृतिक चयन का सिद्धांत प्रस्तुत किया। प्राकृतिक चयन का सिद्धांत प्रस्तुत किया। चार ऑप्शन है आपके सामने, Charles Darwin, William David, Penck, Agassiz. Right answer हो जाएगा Charles Darwin. A option correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर है सत्रह, चार्ल्स डार्विन समर्थक थे। चार्ल्स डार्विन समर्थक थे, बताना है आपको चार्ल्स डार्विन किसके समर्थक थे? संभववाद, निश्चयवाद, नवनिश्चयवाद और मात्रात्मक क्रांति। चार ऑप्शन है आपके सामने, बताना इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। राइट आंसर हो जाएगा निश्चयवाद। चार्ल्स डार्विन किसके समर्थक थे? निश्चयवाद। बी ऑप्शन जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। चार्ल्स डार्विन समर्थक थे निश्चयवाद के। ओके, आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह है, ओरिजिन ऑफ स्पेसीज पुस्तक के लेखक थे। ओरिजिन ऑफ स्पेसीज पुस्तक के लेखक कौन थे ये बताना है। पीटर हैगेट, हंग Huntington, Victor, Charles Darwin. Right answer हो जाएगा चार्ल्स डार्विन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओरिजिन ऑफ स्पेसीज के लेखक थे चार्ल्स डार्विन। चलिए हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, हाइकेल ने मानवीय प्रगति को नियंत्रित करने का आधार बताया है। हाइकेल ने मानवीय प्रगति को नियंत्रित करने का आधार बताया है। बाजार को, मनुष्य के ज्ञान को, प्राकृतिक वातावरण को, प्रबंध को। राइट आंसर हो जाएगा प्राकृतिक वातावरण को। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। हाइकेल ने मानवीय प्रगति को नियंत्रित करने का आधार बताया है प्राकृतिक वातावरण को। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर बीस हमारा, प्लेस वर्क फोल्क नियम द्वारा समाज पर पर्यावरण के प्रभावों को प्रदर्शित किया। प्लेस वर्क फोल्क नियम द्वारा समाज पर पर्यावरण के प्रभावों को प्रदर्शित किया। कुमारी सेम्पल ने, हार्टशोर्न ने, डेमोलिन्स ने, फ्रेडरिक लिपले ने। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, फ्रेडरिक लिपले ने। फ्रेडरिक लिपले ने। तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
प्रश्न नंबर इक्कीस हमारा, जर्मन भूगोलवेत्ता फ्रेडरिक रेटजेल की प्रसिद्ध कृति है। बताना है आप सभी को, जर्मन भूगोलवेत्ता फ्रेडरिक फ्रेडरिक रेटजेल की प्रसिद्ध कृति है। चार ऑप्शन है आपके सामने, anthrogeography, the history of mankind, physical geography, principle of human geography. Right answer हो जाएगा आपका ए, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा एंथ्रोजियोग्राफिक, ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस है, निश्चयवाद की आदर्श व्याख्या करने का श्रेय है। बताना है आपको, निश्चयवाद की आदर्श व्याख्या करने का श्रेय किसे है? रेटजेल, डेविस, ई सी सैंपल, डिटर को। राइट आंसर हो जाएगा ई सी सैंपल को। तो सी ऑप्शन जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस हमारा, मानव पृथ्वी तल की उपज है, यह कथन किसका है? मानव पृथ्वी तल की उपज है, बताना है। फिटिंग, टांसले, स्ट्रोबो, ई सी सैंपल। चार ऑप्शन है आपके सामने, इसका राइट आंसर हो जाएगा ई सी सैंपल। तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस है, वह अमेरिकी भूगोलवेत्ता जिसने निश्चयवादी संकल्पना को वैज्ञानिक स्तर प्रदान किया था, कौन है वो? Huntington, Morris Davis, Carl Sauer, George Marsh. देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा हार्टिंगटन। हार्टिंगटन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, भूगोल को मानव परिस्थितिकी के रूप में किसने परिभाषित किया? भूगोल को मानव परिस्थितिकी के रूप में किसने परिभाषित किया? Patrick, Harlan, Herbertson, Mackinder. Right answer हो जाएगा हरलान बैरोज, बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर है छब्बीस, परिस्थितिकी निकेट निक जिसे कहा जाता है की संकल्पना को प्रतिपादित किया, किसने किया बताना है। परिस्थितिकी निकेट की संकल्पना को प्रतिपादित किया Grinnell, Darwin, Odum, C C Park. Right answer हो जाएगा ग्रीनेल्स, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, ओलंपिक पदक पेटी किस क्षेत्र को कहा जाता है? ओलंपिक पदक पेटी किस क्षेत्र को कहा जाता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र को। किसे कहा जाता है? शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र को ओलंपिक पदक पेटी के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर अट्ठाईस है, निश्चयवादी विचारधारा की आलोचना ने किसे जन्म दिया? निश्चयवादी विचारधारा की आलोचना ने किसे जन्म दिया? नियतिवाद, पर्यावरणवाद, नवनिश्चयवाद और संभववाद। राइट आंसर हो जाएगा डी आपका करेक्ट आंसर है संभववाद। डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निश्चयवादी विचारधारा की आलोचना ने किसे जन्म दिया? संभववाद को। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर उनतीस हमारा, संभववादी विचारधारा का जनक किसे माना जाता है? संभववादी विचारधारा का जनक किसे माना जाता है? हम्बोल्ट, लाफ्रेबे को, ब्लास को, डिमांजिया को। राइट आंसर हो जाएगा लाफ्रेबे को। बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। संभववादी विचारधारा का जनक किसे माना जाता है? लाफ्रेबे को। आगे देख, क्वेश्चन नंबर तीस का रहा है, लाफ्रेबे निवासी थे फ्रांस के, जर्मनी के, इंग्लैंड के, हालैंड के। राइट आंसर हो जाएगा फ्रांस के। लाफ्रेबे कहाँ के निवासी थे? फ्रांस के। ए ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इकतीस हमारा, संभववादी विचारधारा को कहते हैं। संभववादी विचारधारा को कहते हैं जर्मन विचारधारा, फ्रांसीसी विचारधारा, ब्रिटिश विचारधारा या फिर रूसी विचारधारा। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका फ्रांसीसी विचारधारा। बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। संभववादी विचारधारा को कहते हैं फ्रांसीसी विचारधारा। राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, किसी निश्चित क्षेत्र में प्राणियों की संख्या की सीमा जिसे पर्यावरण समर्थन कर सकता कहलाती है। बताना है आपको, किसी निश्चित क्षेत्र में प्राणियों की संख्या की सीमा जिसे पर्यावरण समर्थन कर सकता है कहलाती है। जनसंख्या, वहन क्षमता, जैव द्रव्यमान का पिरामिड, उपरोक्त सभी। राइट आंसर हो जाएगा वहन क्षमता। बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, भारत में पारिस्थितिकी असंतुलन का प्रमुख कारण है। भारत में पारिस्थितिकी असंतुलन का प्रमुख कारण है वनोन्मूलन, बाढ़ एवं अकाल, मरुस्थलीकरण, वर्ष की परिवर्तनीयता।
बताना है। करेक्ट आंसर हो जाएगा वनोन्मूलन। ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, पारिस्थितिकी तंत्र में हरे पादप होते हैं। पारिस्थितिकी तंत्र में हरे पादप होते हैं अपघटक, उत्पादक, उपभोक्ता, परजीवी। राइट आंसर हो जाएगा उत्पादक आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पारिस्थितिकी तंत्र में हरे पौधे होते हैं उत्पादक के रूप में, तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर है पैंतीस, प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण नहीं है। प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण नहीं है। मरुभूमि, वन, फलोद्यान, पर्वत। राइट आंसर हो जाएगा फलोद्यान आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण नहीं है फलोद्यान, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, अनुक्रमण के सामान्य प्रक्रम का अंग नहीं है। अनुक्रमण के सामान्य प्रक्रम का अंग नहीं है। नच्छादन, स्थानांतरण, आक्रमण, प्रतिस्पर्धा। तो राइट आंसर हो जाएगा बी करेक्ट आंसर हो जाएगा स्थानांतरण, बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। सैंतीस नंबर क्वेश्चन कह रहा पारिस्थितिकी तंत्र में खाद्य श्रृंखला का विचार किसने प्रस्तुत किया? Kormondy, Park, Lindeman, Odum. Right answer हो जाएगा लिंडमैन करेक्ट आंसर हो जाएगा, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर है अड़तीस, पारिस्थितिकी पिरामिड सामान्यतः होते हैं दो प्रकार के, तीन प्रकार के, पांच प्रकार के, सात प्रकार के। राइट आंसर हो जाएगा तीन प्रकार के। पारिस्थितिकी पिरामिड सामान्यतः होते हैं कितने प्रकार के? तीन प्रकार के। बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, विश्व के सभी भौगोलिक परितंत्रों के संगठन को कहते हैं। विश्व के सभी भौगोलिक परितंत्रों के संगठन को कहते हैं जैवमंडल, वायुमंडल, आयन मंडल, जलमंडल। राइट आंसर हो जाएगा जैवमंडल। विश्व के सभी भौगोलिक परितंत्रों के संगठन को क्या कहा जाता है? जैवमंडल कहा जाता है। ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, ए ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चालीस हमारा, दो पारिस्थितिकी तंत्रों के मध्य के संक्रमण क्षेत्र को कहते हैं। दो पारिस्थितिकी तंत्रों के मध्य के संक्रमण क्षेत्र को कहते हैं biome, biotope, ecotone, sere. Right answer हो जाएगा इकोटोन आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। दो पारिस्थितिकी तंत्रों के मध्य के संक्रमण क्षेत्र को कहते हैं इकोटोन। सी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। चलिए हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर है इकतालीस, चिपको आंदोलन के प्रमुख नेता हैं।
बताना है आपको। चिपको आंदोलन के प्रमुख नेता हैं नानाजी देशमुख, सुंदरलाल बहुगुणा, मेधा पाटकर, राजेंद्र सिंह। राइट आंसर हो जाएगा सुंदरलाल बहुगुणा। तो बी ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चिपको आंदोलन के प्रमुख नेता हैं कौन? सुंदरलाल बहुगुणा, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, रुको और जाओ विचारधारा के प्रतिपादक थे। रुको और जाओ विचारधारा के प्रतिपादक थे Griffith Taylor, Woolrich, Hettner, Charles Darwin. तो राइट आंसर हो जाएगा ग्रिफिथ टेलर। ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तिरालीस, निम्नलिखित में से ग्रिफिथ टेलर द्वारा लिखित ग्रंथ है, बताना है आपको। बीसवीं शताब्दी में भूगोल, नगरीय भूगोल, हमारी विकासशील सभ्यता, उपरोक्त सभी। तो ये ग्रिफिथ टेलर द्वारा लिखी बुक है ये सभी। ओके, तो राइट आंसर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बीसवीं शताब्दी में भूगोल, नगरीय भूगोल, हमारी विकासशील सभ्यता, ये सब ग्रिफिथ टेलर द्वारा लिखित है। Okay, D option correct answer हो जाएगा। चौवालीस नंबर क्वेश्चन हमारा, लिंडमैन के अनुसार बढ़ते पोषण स्तर के साथ श्वसन द्वारा क्षय होने वाली ऊर्जा की मात्रा में ह्रास होता है, वृद्धि होती है, नियत बनी रहती, इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर है वृद्धि होती है। ओके, लिंडमैन के अनुसार बढ़ते पोषण स्तर के साथ श्वसन द्वारा क्षय होने वाली ऊर्जा की मात्रा में वृद्धि होती है। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, स्थलीय व जलीय पौधे होते हैं। स्थलीय या जलीय पौधे होते हैं। प्राथमिक उत्पादक, द्वितीयक उत्पादक, जीवी अपघटक, उपरोक्त में से कोई नहीं। करेक्ट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा, प्राथमिक उत्पादक। स्थलीय व जलीय पौधे होते हैं प्राथमिक उत्पादक। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर छियालीस है, पारिस्थितिकी पिरामिड की संकल्पना प्रस्तुत की। पारिस्थितिकी पिरामिड की संकल्पना प्रस्तुत की किसने? Odum, C C Park, Elton, E Warming. Right answer हो जाएगा एल्टन ने। सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, किसी पारिस्थितिकी तंत्र में उपस्थित विभिन्न जैविक घटकों के पोषण स्तर संबंध प्रदर्शित किए जाते हैं। किसी पारिस्थितिकी तंत्र में उपस्थित विभिन्न जैविक घटकों के पोषण स्तर संबंध प्रदर्शित किए जाते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा पिरामिड आरेख द्वारा। पोषण स्तर आरंभ प्रदर्शित किया जाता है, पोषण स्तर संबंध प्रदर्शित किया जाता है पिरामिड आरेख द्वारा। तो बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर है अड़तालीस, सूर्य से प्राप्त ऊर्जा को कहते हैं पार्थिव विकिरण, यौगिक विकिरण, सूर्य ताप, वायुमंडलीय। राइट आंसर हो जाएगा सूर्य ताप। तो बी ऑप सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनचास है, पारिस्थितिकी विज्ञान है। तो पारिस्थितिकी विज्ञान है पादप जंतुओं से पर्यावरण के संबंध का। तो याद रखना डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। पारिस्थितिकी विज्ञान है पादप जंतुओं से पर्यावरण के संबंध का। क्वेश्चन नंबर पचास है, पारिस्थितिकी तंत्र के जनक थे। तो चार ऑप्शन है आपके सामने, करेक्ट आंसर हो जाएगा ए जी टांसले। पारिस्थितिकी तंत्र के जनक कौन थे? A G Tansley. B option आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये मेरा सेकेंड पार्ट वीडियो के पचास क्वेश्चन कंप्लीट हुए और इसके बाद हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।